हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से आप सबका आपके यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत स्वागत। तो फ्रेंड्स, ये जो आज का वीडियो है ये बेसिकली जॉब्स का वीडियो है और इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे RBI यानी कि RESERVE BANK OF INDIA ने निकाली है ASSISTANT की वैकेंसी के लिए रिक्रूटमेंट और ये ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं ASSISTANT RECRUITMENT 2020 के नाम से। तो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं RESERVE BANK OF INDIA के अंतर्गत आई हुई ASSISTANT की वैकेंसी के बारे में और ये जो वैकेंसी की संख्या है लगभग लगभग हज़ार कह सकते हैं, 926 वैकेंसी आई हुई हैं और इसमें सबसे ज़्यादा जनरल कैटेगरी के अंतर्गत चार सौ तिहत्तर वैकेंसी है, ओबीसी में एक सौ बानवे वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस कोटे में 83 वैकेंसी है, एससी की 98, एसटी की 80 है। टोटल इस तरह से 926 वैकेंसीज आई हुई हैं। जहाँ तक एज की क्राइटेरिया की बात है तो 20 साल से लेकर 28 साल तक के आयु वर्ग के लोग इसमें सम्मिलित हो सकते हैं और जो रिजर्वेशन की पॉलिसी है उसके हिसाब से एज में रिलैक्सेशन का भी प्रोविज़न है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि कौन लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, यानी कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, एलिजिबिलिटी क्या होना चाहिए। तो जिन्होंने भी ग्रेजुएशन कर रखा है, जी हाँ, जिन्होंने भी ग्रेजुएशन कर रखा है किसी भी स्ट्रीम से और ग्रेजुएशन में उनके 50% मार्क्स हैं, वो इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं। तो सबसे अच्छी बात है कि इसमें ग्रेजुएट के जो भी कैंडिडेट्स हैं, जो भी अभ्यर्थी हैं जिन्होंने 50% मार्क्स साथ ग्रेजुएशन कर रखी है, वो सभी एलिजिबल हैं। तो जो एप्लीकेशन की डेट है वो ऑलरेडी प्रारंभ हो चुकी है। ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर से ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं। 16 जनवरी 2020 तक फॉर्म भरे जाएंगे, आपको ध्यान रखना है इस डेट का। और जो पहला एग्ज़ाम इसका होगा, जो प्री एग्ज़ाम होगा, ये होगा 14 और 15 फरवरी 2020 को और इसके बाद जो मेन एग्ज़ाम होंगे वो मार्च 2020 में होंगे। तो ये इंपॉर्टेंट डेट थी। एप्लीकेशन फ़ी की अगर बात करें तो देखिए इसमें जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस जो कैंडिडेट हैं उनको चार सौ पचास रुपये का ऑनलाइन भुगतान करना होगा एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय। इसके अलावा जो एससी एसटी कैंडिडेट हैं उनको केवल पचास रुपये के फीस का भुगतान करना होगा। तो ये फीस के बारे में बात थी। अब थोड़ा और डिटेल देख लेते हैं क्या-क्या चीज़ें हैं इसमें। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये रीजन वाइज इन्होंने वैकेंसी का डिटेल दिया है, जो इनके ऑफिसेस हैं RBI के विभिन्न स्थानों में और किस लैंग्वेज की कितनी वैकेंसी है, कैटेगरी वाइज वैकेंसी का बाइफर्केशन किया हुआ है। तो ये आप जहां से बिलोंग करते हैं उसके हिसाब से चेक कर सकते हैं। और देखिए कोई भी व्यक्ति कहीं के लिए भी भर सकता है, ये यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, तो आप उसके हिसाब से अप्लाई करिएगा। किस तरह से फॉर्म भरना है और क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान रखना है, तो वो सब चीज़ें मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ, फुल नोटिफिकेशन दे रहा हूँ।
तो फ्रेंड्स, ये ऑफिशियल वेबसाइट है RESERVE BANK OF INDIA की, और जब आप इसके होम पेज पे जाते हैं तो यहाँ पे ADVERTISEMENT का PDF लिंक भी दिया हुआ है और साथ ही साथ जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं, जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, कब से फॉर्म भरे जाएंगे, कब तक भरे जाएंगे, कब एग्ज़ाम होगा, प्री एग्ज़ाम होगा, कब मेन एग्ज़ाम होगा, कहाँ किस स्टेट में कितनी वैकेंसी है कैटेगरी वाइज और बैकलॉग वैकेंसी इत्यादि पूरे डिटेल्स इस वेबसाइट पे मौजूद है। तो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप ज़रा सा इसको देखिएगा, डिटेल देखिएगा। जैसा कि मैंने आप ऑलरेडी बताया कि एलिजिबिलिटी है सिंपल ग्रेजुएशन 50% मार्क के साथ 28 वर्ष की एज तक लोग इसमें भर सकते हैं, लेकिन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में एज का रिलैक्सेशन भी है, जैसे कि एस सी एस टी के कैंडिडेट्स के लिए 5 साल की छूट है, यानी कि वो 33 वर्ष तक अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से जो ओबीसी के कैंडिडेट हैं उनको 3 साल की छूट, छूट मिलती है, यानी 31 वर्ष तक के लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो पर्सन विथ डिसेबिलिटीज़ हैं, दिव्यांग लोग हैं, उनको 10 साल का एज में रिलैक्सेशन है जनरल कैटेगरी के अंतर्गत जो हैं, और 13 साल का रिलैक्सेशन है ओबीसी के अंतर्गत जो लोग हैं, और 15 साल का रिलैक्सेशन है जो एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं। तो ये सब चीज़ें इसमें दी हुई हैं, आप इसको तसल्ली से देखिएगा, आराम से देखिएगा। और इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है किस तरह से आपको अप्लाई करना है, तो ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा, ऑनलाइन रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई करना होगा, फीस का भुगतान ऑनलाइन करना होगा। फिर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपके मन में प्रश्न हो सकता है कि जो प्री का एग्ज़ाम होगा उसमें क्या पूछा जाएगा, मेन के एग्ज़ाम में क्या पूछा जाएगा, क्या सिलेबस होगा, तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो जो प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन होगा जो कि MCQ बेस्ड होगा, यानी कि आपके पास हर एक प्रश्न के लिए 4 ऑप्शंस रहेंगे, उनमें से एक पे आपको टिक करना होगा। तो इसमें जो टोटल क्वेश्चंस होंगे 100 क्वेश्चन होंगे, 100 नंबर के होंगे, ठीक है ना। और एक घंटे का ही ये एग्ज़ाम होगा, 60 मिनट आपको मिलेगा। 100 प्रश्नों के लिए 100 नंबर होंगे और 60 मिनट का टाइम मिलेगा। बिल्कुल बैंकों में जो एग्ज़ाम होते हैं उस स्टाइल में एग्ज़ाम होगा ये। और यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज, न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग, तीन ही कंपोनेंट इस एग्जामिनेशन के हैं। इंग्लिश लैंग्वेज से संबंधित 30 क्वेश्चन होंगे, 30 मार्क्स के। न्यूमेरिक एबिलिटी यानी कि मैथमेटिक्स आपका जो यहाँ पे होगा 35 क्वेश्चन होंगे, 35 मार्क्स के। और रीजनिंग एबिलिटी 35 क्वेश्चन 30 मार्क्स के। तो इस तरह से जो प्री का एग्जाम है एक घंटे का होगा, 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 नंबर के होंगे। इंग्लिश, न्यूमेरिक एबिलिटी और रीजनिंग इसमें कवर किया जाएगा। जो लोग इसको क्वालिफाई करते हैं उनको फिर बुलाया जाएगा मेन एग्ज़ाम के लिए। और मेन एग्ज़ाम में क्या-क्या पूछा जाएगा, आइए उस पर भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं, क्या सिलेबस है मेन एग्ज़ाम का। तो यहाँ पे रीजनिंग आएगी ही आएगी, इसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज और न्यूमेरिक एबिलिटी, ये तो पूरी चीज़ें जो फर्स्ट पेपर में थे वहाँ भी था और यहाँ भी है। इसके बाद जो नई चीज़ इसमें ऐड हुई है वो दो चीज़ें ऐड हुई हैं, एक तो जनरल अवेयरनेस और दूसरा कंप्यूटर का नॉलेज। और जो ये एग्ज़ाम होगा इसका जो ड्यूरेशन है वो है एक घंटे पैंतीस मिनट, ठीक है ना, तो सॉरी 135 मिनट का ड्यूरेशन है आपका, यानी कि आपको पूरे पूरे दो घंटे मिलेंगे और पंद्रह मिनट और भी मिलेंगे। तो ये जो आपका मेन वाला एग्ज़ाम है ये भी MCQ बेस्ड है, इसका सिलेबस थोड़ा सा विस्तृत है, 200 क्वेश्चन होंगे, 200 नंबर के होंगे और समय भी आपको यहाँ पे काफ़ी समय मिल रहा है, दो घंटे और साथ में पंद्रह मिनट आपको और भी मिल रहे हैं, यानी कि सवा दो घंटे का आपको टाइम मिलेगा। 200 क्वेश्चन होंगे, 200 नंबर के होंगे और इसमें जो कंपोनेंट हैं वो reasoning, English, numerical, general awareness और कंप्यूटर का नॉलेज है। और जो बाइफर्केशन है सभी सेक्शन से 40-40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जहाँ तक प्री की हम बात कर रहे थे, प्री में बाइफर्केशन में थोड़ा बहुत भिन्नता थी। इंग्लिश के 30 क्वेश्चन आ रहे थे, न्यूमेरिक एबिलिटी के 35 आ रहे थे, रीजनिंग के 35 आ रहे थे, लेकिन मेन में ऐसा नहीं है, सभी को बराबर वेटेज दिया गया है। पांच सेक्शन है, पांचों सेक्शन से 40-40 क्वेश्चन आएंगे, 200 नंबर के 200 क्वेश्चन होंगे और सवा दो घंटे का आपको समय मिलेगा। तो ये तो बात थी प्री के एग्ज़ाम के बारे में, मेन के एग्ज़ाम के बारे में। बाकी जब आप ऑनलाइन इसको एग्ज़ाम के फॉर्म को भरेंगे तो बाकी उसके लिए आपको अपने जो डॉक्यूमेंट हैं वो सब स्कैन करके रखना पड़ेगा। और जहाँ तक सैलरी की बात है, इसके बारे में भी बात करना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, इसमें अभी ऐसा बताया गया है कि जब आप प्रारंभिक लेवल पे इस जॉब को ज्वाइन करते हैं तो बेसिक पे आपका होगा चौदह हज़ार छः सौ पचास रुपये पर मंथ के हिसाब से। और इसके अलावा इसमें जो भी अलाउंसेस वगैरह मिलते हैं वो सब आपको मिलेंगे, तो इसको भी आप देखिएगा, सरकार के जो भी अलाउंसेस हैं। तो इसमें जो एक अनुमानित सैलरी बताई गई है, जब आप ज्वाइन करेंगे पहले महीने में आपको लगभग छत्तीस हज़ार रुपये मिलेंगे। बिल्कुल ये स्टार्टिंग की सैलरी की बात की गई है, जिक्र किया गया है। और ये जो सैलरी है ये शहर पे भी डिपेंड करती है, क्योंकि बहुत सारे अलाउंसेस जो हैं शहर के हिसाब से होते हैं। तो आप ये मान के चलें कि पैंतीस से चालीस के बीच की सैलरी होगी। इसके अलावा बाकी जो चीज़ें हैं वो मैं आपको PDF फाइल के माध्यम से उपलब्ध करा रहा हूँ, आप उसमें देख लीजिएगा। मैं उस फाइल का भी लिंक दे रहा हूँ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो एक बार फिर से बता दूं आपको कि reserve RESERVE BANK OF INDIA, जिसको कि RBI के नाम से जाना जाता है, वहाँ पे ASSISTANT की, की लिए रिक्रूटमेंट हो रहा है और जो ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है वो प्रारंभ हो चुकी है। दो फेज में एग्ज़ाम है, प्री और मेन दोनों ही MCQ बेस्ड है। 28 साल की उम्र तक के जो लोग हैं और जो ग्रेजुएट हैं जिनका 50% मार्क्स है वो सभी इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं। गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार के बीच सैलरी मिलेगी। और ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आपको प्री और मेन दो एग्ज़ाम निकालने हैं। सिलेबस के बारे में बात हो गई है, ऑलरेडी डिस्कस हो गया है। बस अब आप इस अवसर का लाभ लीजिए, लग जाइए और इस एग्ज़ाम को अच्छे से दीजिए। नए साल में कुछ नया करिए।
और बाकी हमारे चैनल में ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोज़ हैं, मैथ के ऊपर है, रीजनिंग के ऊपर हैं, जीके के ऊपर हैं, आप उनकी भी मदद ले सकते हैं। और आप अगर कहेंगे तो हम और भी इस तरह के वीडियोज़ लेके आएंगे आपके इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए। तो ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, कुछ नए जवाब के साथ। तो एक बार फिर से आप सबको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।